तो जो हम लोगों ने लास्ट वीडियो देखा था उसमें हम लोगों ने सबसे पहले तो डिस्टेंस फॉर्मूला के बेसिक्स देखे। उसके अलावा जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के आपने एट स्टैंडर्ड और नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़कर आए हो बेसिक्स, उनको रिवाइज किया। उसके अलावा कुछ इलस्ट्रेशन देखे थे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। अभी उन्हीं इलस्ट्रेशंस को डिस्टेंस फॉर्मूला के बेसिस पे हम लोग आगे और कंटिन्यू करते हैं। तो जो तुम लोगों ने फर्स्ट डे वीडियो देखा है वो टाइप वन है, जिसमें आपको क्वाड्रिलेटरल दिया रहेगा या फिर आपको ट्रायंगल दिया रहेगा, आपको उसके कोऑर्डिनेट्स दिए रहेंगे, आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो रोम्बस है कि पैरेललोग्राम है कि कौन है। तो इस टाइप के सवाल तुम लोग कर चुके हो। तो अब हम लोगों को उसके नेक्स्ट पैटर्न ऑफ सवाल में मूव करना है, यानी कि डिस्टेंस फॉर्मूला में ही नेक्स्ट पैटर्न। तो नेक्स्ट पैटर्न देखो, मैंने भी यहाँ पे क्या रखा है कि आप लोगों को ट्रायंगल का सरकम सेंटर कैलकुलेट करना है। ठीक है, आपको ट्रायंगल का क्या कैलकुलेट करना है, सरकम सेंटर। तो पहले तो इस बारे में बातचीत कर लेते हैं कि आखिर सरकम सेंटर नामक चीज़ क्या होती है। अब तुम में से कई ऐसे लोग होंगे जिनको यही नहीं पता होगा कि what do you mean by the term circumcentre of the triangle. तो बहुत ही सिंपल है, ये होता क्या है, देखो जैसे अगर आप लोगों के पास कोई एक ट्रायंगल है, दो मिनट इसको अपन थोड़ी इस एडेड इंफॉर्मेशन को हम्म, जैसे इमेजिन करते हैं। आपके पास एक ट्रायंगल है, let's imagine we have a triangle. हमने एक ट्रायंगल को बना लिया है। अच्छा, अब उस ट्रायंगल में टोटल कितनी साइड्स होंगी, तीन साइड्स होंगी। अच्छा, आप तीनों साइड्स का आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाओ। ठीक है, तुम तीनों साइड्स का क्या बनाना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो जब तुम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इमेजिन करते हैं बना रहे हो, ये आपने पहली साइड ली, इस पहली साइड का ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। अच्छा, अभी मेरी चीज़ें तुम्हें कई बार ऐसा लगेगा कि यानी आपका ड्राइंग तो परपेंडिकुलर के जैसी दिख नहीं रही है क्योंकि मेरी ड्राइंग स्किल्स अच्छी नहीं है, बट it doesn't means कि वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नहीं है, होगा। ठीक है, ये 90 डिग्री भी है, साथ ही साथ में ये सामने वाली साइड के क्या कर रहा होगा, दो इक्वल पार्ट्स कर रहा होगा। अच्छा, वैसे ही साइड ए सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना लेते हैं, तो मान लेते हैं साइड ए सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ये है। वैसे ही अब आपकी जो साइड ए बी है उसका भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना लो, तो मान लेते हैं साइड ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कुछ इस प्रकार से। तो आपने क्या किया, जो आपका ट्रायंगल था उस ट्रायंगल के आपने क्या किए, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आपने क्या किए, ड्रॉ किए। ठीक है, आपने ट्रायंगल का क्या ड्रॉ कर लिया है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया है। और जिस पॉइंट पे वो सारे के सारे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स आपस में आके मीट होते हैं या फिर मिलते हैं, उस पर्टिकुलर पॉइंट को ही हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का सरकम सेंटर कहते हैं।
ठीक है, क्या कहलाता है वो आप लोगों का? सरकम सेंटर। तो यानी कि बेसिकली सरकम सेंटर क्या है? पर सरकम सेंटर आपका होता है the point of intersection of all the perpendicular bisector is known as circumcentre. Why it is called circumcentre? Circumcentre क्यों बोला? क्योंकि सेंटर वर्ड तो यूजुअली सर्कल्स के लिए डिफाइन होता है, यहाँ तो कोई सर्कल जैसी कोई चीज़ दिख नहीं रही है। So why we are calling it as a circumcentre? Because हम क्या करते हैं, इसे अपना सेंटर अज्यूम करते हैं और आप लोगों का यहाँ से लेके किसी भी वर्टेक्स तक का डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं। मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि मेरी ड्राइंग स्किल्स उतनी अच्छी नहीं है, तो एक इंसान को ऐसा लग सकता है कि ओ पॉइंट से लेके सी पॉइंट तक का डिस्टेंस बड़ा है और ओ पॉइंट से लेके ए पॉइंट तक का डिस्टेंस छोटा है, जो कि दिख भी रहा है, ठीक है। लेकिन रियलिटी में ये ओ ए, ओ सी और ओ बी, मतलब आपने सेंटर से वर्टेक्स तक के जो तीनों डिस्टेंस कैलकुलेट किए, ये तीनों डिस्टेंस आपके कैलकुलेट, अ, मतलब इक्वल आते हैं। और ये जो सरकम सेंटर होता है, इसको जैसे अगर मैंने सी सिंबल से डिनोट किया तो आपका उस सेंटर से लेके ऊपर वाले वर्टेक्स तक, यानी कि ए सी वाला डिस्टेंस, उस सरकम सेंटर से इधर बी तक का डिस्टेंस यानी कि सी बी, और उसी सरकम सेंटर से डी तक का डिस्टेंस यानी कि सी डी, ये तीनों ही आपस में क्या रहेंगे, इक्वल होते हैं। And these distances are taken as radius. ये डिस्टेंसेस आपके क्या होते हैं, रेडियस, ठीक है। तीनों आपस में इक्वल भी होते हैं और इनको हम लोग क्या मानते हैं, रेडियस। तो हम लोग क्या करते हैं, फिर इसके आजू बाजू से ये ऐसा, ये एक सरकम सर्कल ड्रॉ करते हैं, बराबर। ये तुमने शायद कंस्ट्रक्शन नाइन्थ स्टैंडर्ड में किया होगा, ठीक है। सरकम सर्कल, इन सर्कल, ये वाला कंस्ट्रक्शन रहता है। तो अब मुझे याद नहीं है क्योंकि कंस्ट्रक्शन मैंने नाइन्थ क्लास वालों को नहीं पढ़ाती हूँ, अंकित पढ़ाते हैं, तो अब मुझे आइडिया नहीं है कि ये है नहीं है, ठीक है। तो तुमने अगर किया होगा तो तुम्हें पता चल गया होगा कि हाँ, this is known as what, आप लोगों का सरकम सर्कल। ये वाली जो चीज़ है ये क्या कहला रही है, सरकम सर्कल कहला रही है, ठीक है। तो देयरफॉर ये जो सी है ये उस ट्रायंगल का सेंटर नहीं है, ठीक है, वो सेंटर उस सर्कल का है जो उस ट्रायंगल की सारी वर्टेक्सेस को क्या करेगा, टच करेगा, ठीक है। तो बेसिकली ये जो आप लोगों का सरकम सेंटर है, ये सरकम सेंटर होता क्या है, it is the आपका centre of that circle which is passing through all the points of the vertex. जो वर्टेक्स के सारे पॉइंट से पास हो रहा है उसको हम कहते हैं। अब ये सरकम सेंटर हमें ऑब्टेन कैसे हुआ, how did you obtain the circumcentre? By drawing a triangle and by drawing its perpendicular bisector you obtain the value of circumcentre. जिस पॉइंट पे वो दोनों के दोनों आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो वो सरकम सेंटर है। बट अब जब तुम्हें सवाल पूछा गया है क्वेश्चन में, तो तुम्हें बोला गया है कि आपके पास एक ट्रायंगल है, ओके कोई दिक्कत नहीं है, हम ट्रायंगल को ड्रॉ कर लेते हैं। ये मान लेते हैं रैंडमली मेरे पास एक ट्रायंगल है, अभी यहाँ पे क्योंकि नाम नहीं दिया है A B C such as, तो तुम्हें जो देना है तुम दे दो। तो जैसे मैं देना चाहती हूँ एट कॉमा सिक्स को ए, तो मैं इसको यहाँ पे क्या लिख दूंगी कि let A eight comma six, ठीक है, फिर comma B eight comma minus two, and कौन है आप लोगों का C minus sorry two comma minus two, ठीक है। ये हमारे क्या है, वर्टाइसेस हैं। किसके वर्टाइसेस हैं? आपके गिवन ट्रायंगल के। तो यहाँ पे हम लोगों ने लिख दिया be the vertices of a triangle. ये खत्म, ये हो गई हम लोगों की कहानी खत्म कि ये ट्रायंगल का वर्टाइसेस है। और इसको हम लोगों ने यहाँ ड्रॉ कर दिया कि ए है एट कॉमा सिक्स, ये आपका बी है एट कॉमा माइनस टू, और ये आपका सी है that is two comma minus two. ये इस तरीके से। तुम्हें क्या कैलकुलेट करना है? सरकम सेंटर के कोऑर्डिनेट्स। कोऑर्डिनेट्स का मतलब वहाँ पे जैसे एट कॉमा सिक्स क्या है, एक कोऑर्डिनेट है, एक्स और वाई की वैल्यू, तो तुम्हें सरकम सेंटर की वैल्यू ढूंढनी है। सरकम सेंटर कहाँ होगा? ट्रायंगल के अंदर, ट्रायंगल के बाहर? तो ये होगा यहाँ पे, लेट से यहाँ कहीं होगा। और बाजू से लगे तो तुम एक ऐसा सर्कल भी बना लो ताकि टीचर को पता चल जाना चाहिए कि हाँ तुम लोगों को सरकम सेंटर क्या होता है या सरकम सर्कल क्या होता है, इसका मीनिंग पता है। तो ये हमने सेंटर ड्रॉ कर लिया। इस सेंटर को अब मैं सी सिंबल से डिनोट नहीं कर सकती क्योंकि मैं ऑलरेडी सी यूज़ कर चुकी हूँ, तो आपको जो यूज़ करना है कर लो। तो लेट से मैंने पी लिया और इस पी के कोऑर्डिनेट्स ढूंढने हैं, तो इसको हमने ले लिया एक्स कॉमा वाई। तो अगेन तुम्हें लिखना पड़ेगा कि लेट आप लोगों का P x comma y be the circumcentre of the आपका सर्कल, ठीक है। ये क्या है? आप लोगों का सरकम सेंटर है, ठीक है। किस चीज़ का सरकम सेंटर है? मेरा सरकम सेंटर है क्या? नहीं, ये एक ट्रायंगल का है। तो उसमें लिख देंगे ऑफ अबोव ट्रायंगल, यानी कि जिस ट्रायंगल के ऊपर कोऑर्डिनेट्स लिखे गए हैं ये उसी ट्रायंगल का सरकम सेंटर है, ठीक है। तो आप क्वेश्चन कैसे करेंगे इस प्रकार के सरकम सेंटर वाले सवालों को? तो सरकम सेंटर वाले सवालों में एक बहुत ही बेसिक सा फंडा होता है। वो बेसिक सा फंडा ये होता है कि वो जो आपका बीच का पॉइंट है जिसे आप सरकम सेंटर कह रहे हो, इस केस में जो कि पी है, उस पी को आप सारे वर्टिसेस से ज्वाइन कर दो। एक बना पी सी, एक बना बी पी और एक बना पी ए। ये जो तीनों डिस्टेंसेस होते हैं ये तीनों डिस्टेंसेस इक्वल होते हैं, यानी कि यहाँ पे ये सिचुएशन कैसी हो जाएगी, here P A equal to P B equal to P C. क्यों ये इक्वल हो रहा है? क्यों ये इक्वल हो रहा है? क्योंकि P A, P B, P C ये सब के सब कौन है? सरकम रेडियस है, बराबर। इनको हम लोग क्या बोलेंगे? सरकम रेडियस। तो क्वेश्चन में वैसे देखो तुमको यहाँ पे सरकम रेडियस भी कैलकुलेट करने को बोला है। तो बेसिकली तुम्हें क्या फाइंड करना है? पी ए का डिस्टेंस, पी बी का डिस्टेंस या फिर पी सी का डिस्टेंस, तीनों में से कोई भी एक डिस्टेंस अगर कैलकुलेट कर लोगे तो वो सरकम रेडियस होगा। तो how to calculate, किस तरीके से सरकम सेंटर वाले सवालों को बनाए? तो क्या करो, आप एक एक करके पी ए की वैल्यू, पी बी की वैल्यू और पी सी की वैल्यू डिस्टेंस फॉर्मूला से निकालना कैलकुलेट कर दो। तो कैसा होगा, लेट से मुझे पहले पी ए की वैल्यू निकालनी है, तो मेरे पास पी कोऑर्डिनेट क्या है, I don't know, it is x comma y, ठीक है। मेरे पास जो ए कोऑर्डिनेट है वो ए कोऑर्डिनेट क्या है, एट कॉमा सिक्स है।
ठीक है, ए कोऑर्डिनेट क्या है मेरे पास? एट कॉमा सिक्स तो इस एक्स को मैंने क्या ले लिया? एक्स वन इसको ले लिया मैंने वाई वन ये हो गया आपका एक्स टू और ये हो गया वाई टू तो अभी अगर मैं यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाऊँ तो ये चीज़ कैसी हो जाएगी? देयरफॉर बाय डिस्टेंस फॉर्मूला तो सबसे पहले तो वहाँ पे जो डिस्टेंस फॉर्मूला होता है वो लिख देना। क्या हो जाएगा आपका? ए पी वाला डिस्टेंस इक्वल टू कितना आ जाएगा? अंडर रूट अंडर रूट में फॉर्मूला क्या होगा? X two minus x one का होल स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में y two minus y one का होल स्क्वायर अच्छा अब बहुत ही प्यार से वैल्यूज पुट कर दो। एक्स टू कितना है? एट एक्स वन कितना है? वो है एक्स इसका whole square y two minus y one यानी कि सिक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर अभी मैंने जब दो दिन बार मैं चेकिंग कर चुकी हूँ, मैंने ये पाया कि तुम में से कई लोगों को बहुत ही प्यारी सी एक बीमारी है कि अगर कहीं लिख के आया है ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो तुम बड़े मज़े से उसको लिखोगे a square minus b square. कहीं लिख कर आया है ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो तुम उसको बड़े प्यार से लिख दोगे। आप क्या कहते हैं a square plus b square. मतलब वो जो टू ए बी वाली टर्म होती है उसकी तुम्हारी नज़र में कोई इज्जत ही नहीं है। सोचो तुम्हारी नज़र में उस टू ए बी वाली टर्म की कोई इज्जत ही नहीं है। तो ऐसे लोग अगर मुझे अभी फ्यूचर में कॉपी चेकिंग कराते वक्त ऐसा दिखा कि अभी भी वही हरकत चल रही है, तो याद रखो 400-600 बार मैं आइडेंटिटी लिखवाऊंगी, ठीक है। तब तुम लोग अपने नींद में भी जाग के याद रखोगे कि आइडेंटिटी क्या है। बट इमेजिन करते तुम फिर से भूल गए तो मैं फिर से 400 बार लिखवाऊंगी। तो तुम जितनी बार भूलोगे मैं उतनी बार लिखवाऊंगी, उस चीज़ की कोई लिमिट नहीं है कि मैं रुक जाऊंगी, मैं ना रुकूंगी। तो इसीलिए जब भी काम करो थोड़ा होशो आवाज़ में करना, because खामियाजा आपको ही भुगतना पड़ सकता है, ठीक है। तो अभी जैसे यहाँ पे लिखा है एट माइनस एक्स, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है एट माइनस एक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे आइडेंटिटी लगाओ कि कौन सी वाली आइडेंटिटी लगेगी, ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी लग जाएगी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आप लोगों को मिल गया ए स्क्वायर यानी कि 64, मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, प्लस बी स्क्वायर यानी कि x square minus two a b, तो टू इंटू एट सिक्सटीन और सिक्सटीन एक्स, फिर बीच में प्लस का साइन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, प्लस में आएगा वाई स्क्वायर और यहाँ पे आएगा माइनस ट्वेल्व वाई, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या बन जाएगा, जो नंबर्स तुम ऐड कर सकते हो उतने नंबर्स तो तुम देखो ऐड कर ही लो तो ज़्यादा बेटर होगा। तो क्या होगा, सिक्सटी फोर और थर्टी सिक्स ऐड हो गए, हंड्रेड आ गया। अच्छा, और भी कुछ ऐड होने वाला है क्या यहाँ पे? नहीं। तो ये कितना हो गया, x square minus sixteen x, यानी कि x square minus sixteen x वैसे का वैसी, प्लस में वाई स्क्वायर वैसे का वैसी, माइनस में ट्वेल्व वाई वैसे का वैसी। So this is the value of A P, ये आपके ए पी की वैल्यू है। Give it your equation number one. तो जिस तरीके से आपने ए पी की वैल्यू कैलकुलेट की है, बाकी की तीन वैल्यूज भी कैलकुलेट करो, यानी कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, बी पी। तो बी के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं वो पता होने चाहिए, that is Two comma minus two. P के कोऑर्डिनेट्स क्या है? एक्स कॉमा वाई। अब इसमें मैंने अपना इसको एक्स वन ले लिया, ये मेरे पास वाई वन आ गया, ये मेरा एक्स टू हो गया और ये मेरे पास वाई टू आ गया। अब देयरफॉर हम लोग क्या लगाएंगे? बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। हो सकता है चट रहा हो कि अरे यार कितना स्लो पढ़ा रहे हैं, क्या एक ही एक चीज़ बता रहे हैं, क्या कर सकते हैं। पढ़ाना उन सबके नज़र से भी पड़ता है ना जिन लोगों को बेचारों को कुछ समझता ही नहीं है। अगर तुम मेरे से बोलोगे तो ये सवाल तो फिर लगाओ कंपटीशन, पता चलेगा कौन जीतता है। लेकिन तुम लोगों के साथ मुझे कंपटीशन नहीं लगाना है, राइट। हमें तो उनके रिस्पेक्ट में भी सोचना है जिनको धीरे समझता है। तो एक ही बार में सुनो, अच्छे से समझो, क्योंकि ये वीडियो किसी और के लिए तो बनाए नहीं जा रहे हैं कि अरे नहीं यूट्यूब पे कोई और देखेगा कोई और, ये तुम लोगों के लिए बनाया जा रहा है। मैं जानती हूँ तुम लोग कैसे हो, बराबर, इसीलिए तुम्हारे रिस्पेक्ट में। तो क्या हो जाएगा एक्स टू यानी कि टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर, वाई टू कितना आएगा वाई। अब ये वो पॉइंट है जहाँ पे महान महान प्राणी गलती करते हैं। डिस्टेंस फॉर्मूला में एक बीच का माइनस तो होता ही है, ऊपर से जो तुम वाई वन पुट कर रहे हो उसके पास भी माइनस है, तो वाई वन वाले का जो माइनस है उसको तो तुम लोग इग्नोर कर देते हो, सीधा उठा के लिख देते हो y plus sorry y minus. तो थोड़ा होश में रहना। यहाँ पे मैंने ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा के इसको एक्सपैंड किया, ये बन जाएगा माइनस माइनस, जब ऐसे दो आजू बाजू में हो तो वो हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे आ जाएगा टू और ये इसके ऊपर में स्क्वायर। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट क्या हो गया, यहाँ पे आ गया four plus x square minus four x, यहाँ पे आएगा वाई स्क्वायर प्लस फोर और यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर वाई। ठीक है, जो चीज़ ऐड हो सकती है उसको ऐड कर देते हैं। तो आ गया x square plus y square और minus four x plus four y और plus eight. Give it it your equation number two. तो ये जो हमने कैलकुलेट किया ये कौन है, बी पी। अब एक और चीज़ बाकी रह गई है, कौन है, सी पी। तो सी पी भी कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सी के कोऑर्डिनेट्स कितने दिए हुए हैं, eight comma minus two, and आपका जो पी है उसके कोऑर्डिनेट्स कितने दिए, एक्स कॉमा वाई। तो सी कितना आ गया, this will be your x one, this will be your y one. ठीक है, पी कितना आ गया, ये हो गया एक्स टू और ये हो गया वाई टू। ठीक है, ये इस तरीके से इतना तो लिख ही लोगे, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक, अब आ जाते हैं हम लोग हमारे डिस्टेंस फॉर्मूला को लेकर। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C P equal to under root, under root में क्या आ गया, x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस क्या आएगा, y two minus y one का होल स्क्वायर। ये ऐसे एक्स टू कितना है, एक्स टू की वैल्यू आ गई है आप लोगों के पास एक्स, एक्स वन की वैल्यू कितनी है एट, तो एक्स माइनस एट का होल स्क्वायर। इधर आ जाएगा y minus of minus two, तो मैं अभी डायरेक्ट लिख रही हूँ उसको प्लस टू। कैसे प्लस आया है ऊपर वाली स्टेप में समझाया गया है ऑलरेडी। तो ये कितना हो जाएगा x square plus sixty four minus sixteen और यहाँ पे plus y square plus four और प्लस फोर वाई। जो ऐड कर सकते हो उसको ऐड कर दो। तो ये चीज़ हो गई x square plus y square. अच्छा, सिक्सटी फोर और फोर को ऐड करके सिक्सटी एट अच्छा मैं बीच में कुछ खा गई हूँ क्या? आ, हाँ यहाँ पे वाई खा गई हूँ। माइनस सिक्सटीन वाई और बाजू में एक मिनट सिक्सटीन एक्स है। सॉरी सिक्सटीन एक्स और बाजू में प्लस फोर वाई ये हो गया हमारा डन। सो यहाँ से हमने सीपी भी कैलकुलेट कर लिया। अब तुम बोलोगे कि तीनों को बस कैलकुलेट ही किए जा रहे हो सोल्यूशन कहाँ है? तो तुम्हें अब देखो पता है इतना तो पता है कि आप लोगों की आखिर तीनों की तीनों वैल्यूज रेडियस ही तो है। मतलब तुम चाहे एपी निकालो कि तुम बीपी निकालो कि तुम सीपी निकालो, आखिर आने तो इक्वल वाला ही है तो एपी बराबर बीपी ही आएगा। तो एपी की क्या वैल्यू तुमने कैलकुलेट की है? ऊपर देखिए जरा, उसको तुमने कैलकुलेट किया 100 plus x square plus y square minus sixteen x और माइनस ट्वेल्व वाई। तो एपी की जगह ये वैल्यू डाल देते हैं, कितना हो जाएगा? हंड्रेड एक्स स्क्वायर और sorry sorry hundred x square नहीं था, एक minute, hundred plus x square plus y square ये वाली चीज़ थी। अच्छा उसके बाद क्या था? उसके बाद था आप लोगों के पास माइनस सिक्सटीन एक्स और माइनस ट्वेल्व वाई, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया माइनस सिक्सटीन एक्स और माइनस ट्वेल्व वाई। अच्छा बीपी की वैल्यू कितनी है वो देख लेते हैं। तो बीपी की वैल्यू ऊपर में आ जाएगी x square plus y square minus four x plus four y. तो ये आ गया अंडर रूट के अंदर में x square plus y square minus four x plus four y और प्लस एट, ये आ गई दोनों वैल्यूज। अब इसके बाद क्या करना है, रूट में लेफ्ट हैंड साइड और रूट में राइट हैंड साइड दोनों तरफ स्क्वायर करो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये, taking square on both sides. तो जब दोनों तरफ तुम क्या करोगे, स्क्वायर करोगे, तो स्क्वायर करने से सिर्फ रूट हटेगा, याद रखना सिर्फ और सिर्फ क्या हटेगा, रूट हटेगा, कुछ और भी हटा मत देना कि पता चले जो वाई स्क्वायर लिखा हो उसी वाई स्क्वायर को उठा के वाई लिख दो, ऐसा गधापंती नहीं दिखाना, सिर्फ रूट हटेगा, बाकी टर्म्स आपके अंदर वाली वैसी की वैसी, ना तो किसी का स्क्वायर जाएगा और ना तो किसी के ऊपर और अंदर स्क्वायर आएगा। तो ये हो गया आप लोगों के पास आपकी इक्वेशन बनकर तैयार। क्या करें इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं further. X square y square x square y square cut गया, क्यों कट गया? राइट साइड का एक्स स्क्वायर जब लेफ्ट साइड आएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर होगा, इसीलिए कट गया। अच्छा हंड्रेड ये प्लस एट को मैं वहां ले आती हूँ, हंड्रेड में से एट गया that will be ninety two. ये आपका प्लस माइनस फोर एक्स है, प्लस सिक्सटीन वहाँ आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा, तो ये हो गया ट्वेल्व एक्स, माइनस ट्वेल्व वहाँ चला गया तो प्लस ट्वेल्व वाई, तो ट्वेल्व और फोर यहाँ पे कितना हो गया सिक्सटीन वाई। ये बन गई पहली इक्वेशन, खत्म। तुम चाहो तो इस इक्वेशन को और फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हो, ठीक है, अगर करना चाहो तो। जैसे कैसे सिंप्लीफाई करेंगे इसमें, अगेन डाउट कि वो सिंप्लीफिकेशन हम लोगों को आ, करना कैसे है, तो इस पूरी इक्वेशन को आप क्या कर दो, डिवाइड बाय ट्वेल्व, अगर चाहते हो तो, अदरवाइज नहीं, या फिर डिवाइडिंग बाय टू, ठीक है। तो टू से अगर मैं डिवाइड कर दूंगी तो ये वाली टर्म कितनी हो जाएगी आपके पास फोर्टी सिक्स, ठीक है, इक्वल टू कितना हो जाएगा सिक्स एक्स, और ये कितना हो जाएगा आप लोगों के पास एट वाई।
क्या ये और टू से डिवाइड हो सकता है? हाँ ये तो हो सकता है। तो पगले समान ऊपर में डायरेक्ट अपन को किससे डिवाइड करना चाहिए था? फोर से। इसीलिए अक्कल लगा के डिवाइड करना। मैंने अभी जैसे बेवकूफ़पना दिखा है वैसा नहीं। तो क्या हो जाएगा? फोर टू ज़ा एट और एट के बाद एक वन बचेगा तो वन के साथ टू यानी कि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व इक्वल टू थ्री एक्स और प्लस फोर वाई। ये हो गई इक्वेशन नंबर थ्री। वाह, या सॉरी इक्वेशन नंबर फोर। तो अभी इक्वेशन नंबर फोर लाने के लिए तुमने क्या किया? एपी और बीपी को आपस में इक्वेट किया, बराबर एपी और बीपी की वैल्यू जहाँ से आई उनके बाजू में लिखा फ्रॉम वन एंड टू। तो वैसे ही तुम बीपी को और सीपी को भी तो इक्वेट कर सकते हो, बराबर है। तुम किसको इक्वेट कर सकते हो? बीपी इक्वल टू सीपी को भी तो इक्वेट कर सकते हो, क्योंकि वो भी तो रेडियस ही है। अब बीपी की वैल्यू क्या है? तो बीपी की वैल्यू आप लोगों के पास आ, कितनी है? Under root of x square plus y square, x square plus y square minus four x plus four y और कितना है? प्लस एट। और सीपी की वैल्यू कितनी है? ये अभी अभी ऊपर निकाले हैं हम लोग वाली चीज़, कितनी आ जाएगी थर्ड इक्वेशन में? X square plus y square minus sixteen x plus four y, x square plus y square minus sixteen x plus four y और प्लस में एक और चीज़ है, that cheese is known as sixty eight. तो यहाँ पे आ गया सिक्सटी एट। कहाँ से लाए? फ्रॉम आप लोगों की इक्वेशन को ढाप कर लाए। कौन सी वाली इक्वेशन? इक्वेशन नंबर आपका B P equal to C P यानी कि टू एंड थ्री वाली में। अच्छा, उसके बाद आप क्या करना है, तुम्हें दोनों तरफ स्क्वायरिंग करनी है, तो लिख देते हैं कि क्या करना है, taking square on both sides. दोनों तरफ आपने स्क्वायर ले लिया। स्क्वायर लेने से सिर्फ रूट हटेगा, उसके अंदर का कुछ भी नहीं हटेगा। तो ये क्या हो जाएगा? X square plus y square minus four x plus four y equal to eight, बराबर। अब इक्वल टू एट नहीं, सॉरी प्लस एट, बीच में इक्वल टू का साइन। आपके इस बाजू वाले की वैल्यू कितनी हो जाएगी? X square plus y square minus sixteen x plus four y और यहाँ पे प्लस सिक्सटी एट। अब देखो ये और ये वाली टर्म गई, माइनस फोर एक्स, ये माइनस सिक्सटीन एक्स अगर इधर आ गया तो माइनस प्लस क्या होगा आपका माइनस, तो minus four x plus sixteen x ये कितना हो जाएगा? ट्वेल्व एक्स। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आ गया हमारे पास एक्स के टर्म्स में कि कितना है वो ट्वेल्व एक्स है। अच्छा, अभी एक बार वाई के टर्म्स में देख लेते हैं, प्लस फोर वाई उधर गया और उधर में भी पहले से फोर वाई है तो ये दोनों कट गए। अच्छा, अब एक बार वेरिएबल को दे दो, नंबर को, तो नंबर कितना है आप लोगों के पास, इस तरफ प्लस एट, वहाँ जाके कितना हो जाएगा माइनस एट, यानी कि आंसर आएगा इक्वल टू सिक्सटी। तो यहाँ से जाके मेरे पास एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है, सिक्सटी आ गई है।
अब इस x की वैल्यू को मैं यूज़ करूँगी और इसी को यूज़ करके हम लोग हमारे नेक्स्ट क्या करेंगे, वैल्यू ढूंढेंगे। अब नेक्स्ट वैल्यू क्या ढूंढनी है, हमें तो ये पॉइंट ढूंढना था। जैसे x की वैल्यू आ गई, अब x की वैल्यू को कहीं ना कहीं पुट कर देते हैं। तो लिख देते हैं कि put x equal to five, कहाँ पे आप लोगों ने जो ताज़ा ताज़ा इक्वेशन बनाई है, इक्वेशन नंबर चार, ठीक है, वन टू थ्री कहीं भी पुट कर सकते हो, बट वन टू थ्री थोड़ी लंबी है, बड़ी है, तो क्यों ज़बरदस्ती के बड़ी इक्वेशन में पुट करना, छोटी में पुट करो, जल्दी आंसर आएगा। Twenty three equal to three x plus four y, ये हमारी इक्वेशन है। तो twenty three equal to three x यानी कि फिफ्टीन, और यहाँ पे आ जाएगा plus four y. Twenty three में से फिफ्टीन गया, then it will be eight, eight equal to four y, therefore y की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ गई, टू। जहाँ पे what do you mean by the term x and y, x and y coordinates हैं, किसके कोऑर्डिनेट्स हैं, जब वो बाइसेक्टर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहा था उस पॉइंट के वो कोऑर्डिनेट्स हैं। तो यही तो हम लोगों को पूछा था, तो लास्ट लाइन लिख देना कि therefore the coordinates of the circumcentre या सरकम सर्कल जो भी उसने तुमसे क्वेश्चन में पूछा हो वो यहाँ पे लास्ट लाइन बना के आप क्या कर दोगे, लिख दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया, वो लिख लेना तुम। अब बात आती है सरकम रेडियस की, तो सरकम रेडियस किस नामक चिड़िया को कहते हैं, तो आपका जो न्यूक्लियस का सेंटर है उस सेंटर से आपको वहाँ तक का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है जहाँ तक वो आउटर सरफेस को टच कर रहा हो जस्ट। तो अभी अभी तुम्हारे पास एक कार खड़ी थी ब्लैक कलर की, जिसमें आ, एक मिनट, इसमें एक मिनट, शायद मैंने बीच में ब्लैक कलर की कार के बारे में जिक्र कर दिया, मेरा अचानक से शायद ध्यान कहीं और चला गया था, वो वाला टॉपिक नहीं है। तो एक्चुअल में तुम्हें क्या ढूंढना है, सरकम रेडियस ढूंढना है। सरकम रेडियस क्या है, सेंटर से लेके आपका वो डिस्टेंस जहाँ तक वो टच कर रहा है, तो टच किसे कर रहा है, तो स्टार्टिंग में ही मैं बता चुकी हूँ, किसको बता चुकी हूँ, P A P B P C, कोई भी तीनों वैल्यू सेम ही आएंगी, किसी को भी निकाल लो। तो देखो फिर से गधे समान फिर से डिस्टेंस फॉर्मूला मत लगा देना। हर साल मुझे एक ना एक गधा ऐसा मिलता ही है जो ये बताने के बावजूद कि डायरेक्ट एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, पूरा डिस्टेंस फॉर्मूला मत लगाओ, फिर भी वो ये नमूना हरकतें करते हैं। या टू में पुट कर दो, तुम्हें पी भी अच्छा लगता है तो पी बी में पुट करो, जहाँ अच्छा लगता है वहाँ पुट करो, लेकिन कम से कम वो बेवकूफ़ों वाली हरकतें ना दिखाओ। बट फिर भी हम तो हैं बेवकूफ़, वो करोगे ही करोगे। तो अच्छे से वहाँ लिखो कि पुट एक्स इक्वल्स टू कितना, कितनी आई एक्स की वैल्यू फाइव, ठीक है, एंड वाई इक्वल टू कितना आया है टू। तो किस में पुट कर लेते हैं, मान लेते हैं चलो इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर लेते हैं, यानी कि पीसी में पुट करते हैं। So where is our PC, x square plus y square minus four x plus four y plus eight, ठीक है, x square plus y square ये इक्वेशन है, minus four x plus four y plus eight equal to what P C. अब एक्स स्क्वायर यानी कि फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, वाई स्क्वायर यानी कि चार, माइनस फोर इंटू फाइव यानी कि माइनस बीस, फोर इंटू टू यानी कि आठ और प्लस आठ इक्वल टू पी सी।
तो ये कितना हो जाएगा? पच्चीस और चार, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी गया नाइन, और नाइन और एट और eight sixteen equal to P C. So P C की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई? पच्चीस। लेकिन इस पूरी वैल्यू के तो यहाँ अंडर रूट लगे हैं, तो यहाँ तो अंडर रूट हमको भी लगाना पड़ेगा, ये हमने लगा दिए। अब ये जो पी सी आया अंडर रूट तो पच्चीस आया है, तो पी सी फिर कितना होगा? पी सी होगा पच्चीस, किसका अंडर रूट होता है? पाँच का। तो अगर क्वेश्चन में कुछ सेंटीमीटर मीटर में बातचीत की गई है तो ठीक, नहीं तो फिर अपना यूनिट लिख देना, यूनिट्स, और लिख देना वहाँ पे कि ये कौन है, कि देयरफॉर इस पर्टिकुलर चीज़ का जो सरकम रेडियस है, सरकम रेडियस आप लोगों का कितना है? फाइव यूनिट्स है। तो इस तरीके से सरकम रेडियस वाले सवाल तुमको करने हैं, बराबर। अभी तुम लोगों को शीट तो मिल जाएगी, शीट में कुछ होंगे सरकम रेडियस के सवाल, लेकिन ज़्यादा तो नहीं होंगे ऑब्वियसली, एक दो, क्योंकि नॉर्मल स्टूडेंट्स लोगों को एक या दो सवाल भी आप प्रैक्टिस करा दो तो वो अपना आगे बना लेते हैं, बट तुम तो एबनॉर्मल हो। तो ऐसे में ये वाला क्वेश्चन अभी इस वीडियो को देखने के बाद इस पूरी चीज़ का अब कॉपी में पहले नोट्स बना लेना अच्छे से, एग्जाम्पल के साथ। कोई डाउट आए तो स्क्रीनशॉट शेयर करके पहले पूछना कि यहाँ पे ये स्टेप कैसे आई, वैसे तो पूरा अलजेब्रा है बट फिर भी। और जब वो हो जाए तो मेरे को क्वेश्चन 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 नहीं चीखना कि अब क्या करें अब क्या करें बताओ। चुपचाप अपना ये वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट करना और अटेम्प्ट करने के बाद इसकी फोटो दे के चेक करवाना है तुरंत, ठीक है, कि क्या ये सही है क्या ये गलत है। तो इस तरीके से डिस्टेंस फॉर्मूला के टॉपिक पे बेस्ड हम लोगों ने एक और पैटर्न ऑफ सवाल क्या कर लिया, क्रैक कर लिया, हो जाएगा। तो इसमें उसने तुमसे देखो लैंग्वेज कैसी पूछी है, ऊपर वाले सवाल में उसने तुमसे पूछा था फाइंड दी सरकम सेंटर, इस बार उसने सरकम सेंटर जैसे शब्द का प्रयोग भी नहीं किया। उसने बोला है कि आपको कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं, किसके, सेंटर और सर्कल के, ठीक है, सर्कल के कोऑर्डिनेट निकाल लेंगे, लेकिन एक ऐसा सर्कल जो इन पॉइंट से पास हो रहा है, तो इन पॉइंट से मतलब ये पॉइंट क्या करते होंगे, ट्रायंगल फॉर्म करते होंगे बस, और कुछ भी नहीं। तो इसकी जो पीडीएफ है मैं वो शेयर कर देती हूँ ग्रुप में, ताकि तुम लोगों को अगर नोट्स वगैरह बनाने हैं तो उसमें तुम लोगों को दिक्कत नहीं हो, जल्दी जल्दी बना लेना। लेकिन लेकिन अगेन वही एक चीज़, थोड़ा काम करते वक्त जो तुम्हारे हाथ कांपते हैं तुम लोगों के, वो कांपते हुए हाथों को कंट्रोल में रखना। और इवन ये एक क्वेश्चन भी ले लो, इस क्वेश्चन को भी करना, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है कि शीट में इस टाइप के कितने सवाल नहीं हैं, तो तुम इसको कर लेना। इसका मैं डायग्राम बना देती हूँ। ये ट्रायंगल है, इसका ये पॉइंट है पी, लेट से ज़ीरो कॉमा ज़ीरो में है, ये पॉइंट है Q minus two comma one है, और ये है R that is minus three comma two है। तुम्हें ये सरकम सेंटर सी कैलकुलेट करना है।
ठीक है, तो ये दोनों क्वेश्चन, तो एक एक क्वेश्चन करोगे और एक एक क्वेश्चन चेक कराओगे, ठीक है। तो फिर अभी ये वाला वीडियो मैं डिस्कनेक्ट करती हूँ और, अ, मतलब डिसकंटिन्यू कर रही हूँ, रोक रही हूँ। उसके बाद अभी एक और वीडियो रहेगा इसके बाद, लेकिन वो अभी देखने का नहीं, क्या करना है आपको, क्या बोला है, सिर्फ ये वाला वीडियो देखो, ये क्वेश्चन करो, ये क्वेश्चन करो, चेक कराओ, मैं और क्वेश्चन दूंगी इस टाइप के, वो चेक कराओ, और जब वो हो जाए तब आपको क्या करना है, ये वाला करना है, ठीक है। तो याद रखना ये वाला वर्ड आए या चाहे डायरेक्ट पूछा जाए कि सरकम सेंटर फाइंड करो या ऐसा वर्ड आ जाए centre of the circle passing through, दोनों का एक ही मतलब होता है कि आपको क्या फाइंड करना है, सरकम सेंटर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अभी ये वाले के बाद एक वीडियो और आएगा, उसको देखोगे, फिर उसके बेसिस पे टॉपिक के सवाल करोगे और चेकिंग कराओगे, ठीक है।